स्वागत है एक बार फिर आपका अपने चैनल HatkePredictor में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Otago Volts versus Central Stags का जो मैच नंबर ग्यारह Dream eleven super smash men's का होने वाला है। लाइव स्कोर्स वगैरह चाहिए तो N Z G dot com और यहाँ पे देख सकते हो फैन कोड पे आपको लाइव स्ट्रीम अवेलेबल मिल सकती है। वेन्यू की बात करें तो सेम वेन्यू है जहाँ पे वुमेंस का मैच होने वाला है सुबह चार बजे के आसपास। वो मैच खत्म होने के बाद लगभग साढ़े तीन घंटा लगेगा मैच खत्म होने में। वो जैसे ही खत्म होगा तो आपको ये मैच यहाँ पे देखने को मिल सकता है। वेदर में कोई बारिश का चांसेस नहीं है, सो मेरे हिसाब से सन बाहर रहेगा, मतलब सूरज बाहर रहेगा, तो यहाँ पे थोड़ी बहुत धूप भी देखने को मिल सकती है। पिच रिपोर्ट में बैटिंग पिच है, पेसर्स के लिए अच्छी है। फर्स्ट इनिंग्स में स्पिनर्स अच्छा करते हैं, सेकंड इनिंग्स में आपको पेसर्स अच्छा करते हुए दिख जाएंगे। अब एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे पेसर्स भी दोनों इनिंग्स में अच्छा करते हुए दिखेंगे स्पिनर्स के साथ। एवरेज स्कोर मेरे हिसाब से 160 टू 180, 180 प्लस भी बन सकता है यहाँ पे। अच्छी पिच है बैटिंग के लिए। अब लास्ट टी ट्वेंटी मैचेस यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे 160 हुआ, यहाँ पे 140 प्लस, यहाँ पे 170 प्लस का स्कोर देखने को मिला था। विकेट्स टैली देखोगे तो यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स में पेसर दस, स्पिनर्स चौदह और सेकेंड इनिंग्स में पेसर्स आठ, स्पिनर्स तीन विकेट निकालते हुए दिखे हैं। अब ये जो यहाँ पे टैली निकल के आ रहा है इस हिसाब से टॉस इंपॉर्टेंट है। जो टीम यहाँ पे फर्स्ट बॉलिंग करेगी उसके स्पिनर्स हमें लेने पड़ेंगे, उसके स्पिनर्स अच्छे करते हुए दिख सकते हैं। सेकंड यहाँ पे जो मतलब जो सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग करेंगे उनके पेसर्स हम लेकर चल सकते हैं। अब लास्ट यहाँ पे हेड टू हेड मैचेस में क्या हुआ था, एक मैच जो ग्यारह तारीख को हुआ था सेम वेन्यू पे हुआ था, इसी वेन्यू पे, जिसमें ओटागो वोल्ट्स ने मैच जीता हुआ था, चेस कर लिया था वन फोर्टी वन करके सिर्फ एक विकेट के नुकसान पे। फिर यहाँ पे दो तारीख को एक मैच हुआ था इनका उससे पहले, जिसमें सेंट्रल स्टैग्स ने चेस कर लिया था वन एटी सिक्स का टारगेट सिर्फ पाँच विकेट के नुकसान पे। तो दोनों टीम यहाँ पे दमखम रखती है, ऐसा नहीं है कि कोई वीक है या कोई स्ट्रांग है, दोनों आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देते हुए दिख जाएंगे। टोटल इनके चौबीस मैचेस हुए हैं, जिसमें ओटागो ने ग्यारह जीता है और सेंट्रल स्टैग्स ने यहाँ पे तो टोटल तेरह मैचेस जीता हुआ है। हेड टू हेड का ओवरऑल स्नैपशॉट भी यहाँ पे दिया हुआ है। बैटिंग फर्स्ट करते समय क्या हो सकता है, बैटिंग सेकंड करते समय क्या हो सकता है, इस पे भी एक नज़र आप डाल सकते हो। अगर ड्रीम इलेवन के अलावा कोई और ऐप पे खेलना चाहते हो, सेकेंड इनिंग्स वगैरह है, फुटबॉल बास्केटबॉल वगैरह यहाँ पे भी कवर किया जाता है इलेवन चैलेंजर्स पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रेफरल कोड हमारा डाल दोगे तो फ्यूचर में जो हमारा गिव अवेस रहेगा उस पर हमारे मतलब आराम से गिव अवे ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे ओटागो के डिक्लेयर्ड स्क्वाड और प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की। इनका जो डिक्लेयर्ड स्क्वाड है वो ये है, प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन आपको ये होते हुए दिख सकता है। रुदरफोर्ड और ब्रूम ओपन करते हुए दिख सकते हैं, उसके बाद ल्यू जॉनसन वन डाउन, उसके बाद केली, एनआरओ किचन, रेनविक, रिपॉन, डेल फिलिप्स या फिर माइकल रे। अगर टीम चाहेगी कि यहाँ पे एक पेसर ऐड करना है टीम में तो माइकल रे अंदर आते हुए दिख सकता है। डफी, मैकलेंगन और मैट बेकॉन आपको खेलते हुए दिख जाएंगे।
ओपन और डेथ में मेरे हिसाब से डफी और मैक्लेंगन हो सकते हैं। अगर रे आता है अंदर, यानी कि माइकल रे अगर अंदर आता है तो आपको वो ओपन करते हुए बॉलिंग दिख सकता है। बहुत मतलब अच्छा बॉलर है, बहुत ज़बरदस्त बॉलर है, अगर खेलता है तो टॉप ऑर्डर की मतलब उंगली कर सकता है, टॉप ऑर्डर बैट्समैन को बहुत परेशान कर सकता है माइकल रे यहाँ पे। अब इनका जो इस सीज़न में क्या परफॉर्मेंस रहा है अभी तक देखो, ओटागो वोल्ट्स ने तीन मैचेस खेले हैं, तीनों मैचेस में यहाँ पे देखोगे तो 87 रन रुदरफोर्ड 29 की एवरेज, ब्रूम ने 77 किया 25 की एवरेज, लीव जॉनसन ने 95 रन 31 की एवरेज, निक केली 42 रन 14 की एवरेज, उसके बाद किचन दो विकेट प्लस 11 रन, रेनविक 26 की एवरेज से सेवेंटी एट रन, रिपॉन चार विकेट तीन मैचेस में 33 रन रिपॉन ने किए हैं, और डेल फिलिप्स दो मैचेस में 15, डफी तीन मैचेस में एक, मैक्लेंगन तीन मैचेस में तीन विकेट और मैट बेकॉन अच्छे फॉर्म में चल रहा है, तीन मैचेस में सात विकेट टोटल अभी तक मैट बेकॉन ने निकाला हुआ है। अब हेड टू हेड में क्या होता है, हेड टू हेड में देखो मैट बेकॉन चार मैचेस में टोटल छः विकेट अभी तक, नील ब्रूम का अच्छा एवरेज है ट्वेंटी नाइन का, उसके बाद यहाँ पे डफी का डिसेंट रिकॉर्ड है दस मैचेस मतलब ग्यारह मैचेस में बारह विकेट, ल्यू जॉनसन दो मैचेस में ग्यारह रन, निक के लिए एक ही मैच में बैटिंग की थी फोर्टी फाइव रन किया था, एनआरओ किचन ने दस मैचेस में आठ इनिंग्स में बैटिंग की है one ninety seven run twenty four की एवरेज, टोटल सात विकेट इसने आठ इनिंग्स में निकाला हुआ है। उसके बाद यहाँ पे डेल फिलिप्स एक मैच में पच्चीस रन, माइकल रे चार मैचेस में total आठ विकेट हेड टू हेड में निकाल चुका है, अगर खेलता है तो एक बहुत ज़बरदस्त पिक रहेगी माइकल रे की। उसके बाद यहाँ पे रेनविक एक मैच में था, कुछ रोल नहीं था, बैटिंग करने का मौका नहीं मिला। उसके बाद माइकल रिपॉन छः मैचेस में सिक्सटी वन रन, तीन विकेट टोटल इसने निकाला हुआ है। हमीश रुदरफोर्ड की बात करें तो यहाँ पे थर्टी टू के एवरेज से इसने भी four twenty four run head to head में किए हैं। अब वेन्यू की बात करें तो यहाँ पे वेन्यू स्टैट्स है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब मैट बेकॉन तीन मैचेस में एक wicket, Neil Broom thirty two matches में थर्टी टू के एवरेज, जरूरत पड़ने पे बॉलिंग करता है, पहले करता था रेगुलर बॉलिंग लेकिन अभी रेगुलर नहीं कर रहा है, बहुत कम बॉलिंग कर रहा है। डफी इक्कीस मैचेस अठारह इनिंग्स में सिर्फ बारह विकेट इसने निकाला है। ल्यू जॉनसन ने सिर्फ सात रन एक मैच में, निक केली चार इनिंग्स में बैटिंग की है जिसमें सेवेंटी सेवन रन इसने किया था पच्चीस के एवरेज से। एनआरओ किचन सोलह इनिंग्स दस में सॉरी सॉरी सोलह मैचेस दस इनिंग्स दो सौ बाईस रन बाईस के एवरेज से तीन विकेट एनआरओ किचन ने भी निकाला है। मैक्लेंगन तीन मैचेस में एक विकेट, माइकल रे चार मैचेस में चार विकेट, यहाँ से भी अच्छा है माइकल रे, अच्छा मतलब डिसेंट परफॉर्मेंस दिया हुआ है। उसके बाद मिच रेनविक है, रेनविक ने दो मैचेस में पाँच रन किए हैं, एक इनिंग्स में बैटिंग की थी। रिपॉन ने आठ मैचेस में तीन विकेट, छः इनिंग्स टोटल बैटिंग की है, मतलब रन्स भी 28 इसने किया हुआ है। रुदरफोर्ड का भी अच्छा परफॉर्मेंस है वेन्यू के ऊपर, 25 मैचेस 22 इनिंग्स 595 रन 28 की एवरेज है हमीश रुदरफोर्ड की। उसके बाद यहाँ पे ओटागो वोल्ट्स का Dream eleven two thousand nineteen super smash stats भी दिया हुआ है, ये भी चाहो तो देख सकते हो, इससे भी आपको हेल्प हो सकती है। और ओवरऑल टी ट्वेंटी स्टैट्स भी अगर आपको चाहिए तो ये भी मैंने यहाँ पे निकाल रखा है।
ये भी एक बार चाहो तो ये भी देख सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं सेंट्रल स्टैग्स की डिक्लेयर्ड स्क्वाड, और यहाँ पे स्क्वाड में कौन अंदर आया है, बेले विगिंस और will Young. Wiggins वापस आया है, will Young अभी ये मैच आपको खेलते हुए दिख जाएगा। अच्छे फॉर्म में है, अच्छे टच में चल रहा है, रिसेंट इसका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है will Young का। खेलेगा तो आपको ओपन करते हुए दिख सकता है जॉर्ज वॉकर के साथ। उसके बाद क्रिस्टन लेपर्ड या फिर बेले विगिंस खेलते हुए दिख सकते हैं। डेन क्लीवर आएगा, जोश क्लर्कसन है, डॉग ब्रेसवेल है, बार्नेट है, पटेल है, फील्ड है, टिकनर है और जेडन लेनॉक्स है। या फिर टीम ऐसा भी कर सकती है यहाँ पे लेनॉक्स वगैरह को ड्रॉप करके विगिंस को सीधा सीधा एज ए बैट्समैन लेकर भी चल सकती है अंदर। अब देखते हैं क्या होता है, लाइनअप्स वगैरह आने के बाद हम फाइनल टीम डिस्कस करेंगे टेलीग्राम चैनल पर। ओपन में आपको डॉग ब्रेसवेल और ब्लेयर टिकनर दिख सकते हैं। डेथ में इन दोनों के साथ आपको के नोइमो बार्नेट भी डेथ में बॉलिंग करते हुए दिख सकता है। उसके बाद सेंट्रल स्टैग्स की 2020 की स्टैट्स, इस सीजन इनका क्या परफॉर्मेंस रहा है। तीन मैचेस इन्होंने, चार मैचेस इन्होंने टोटल खेले, जिसमें जॉर्ज वार्कर ने 200 रन 50 की एवरेज से एक विकेट लिया हुआ है। लेपर्ड भी अच्छा टच में है, मतलब 54 रन किए हैं, दो विकेट इसने लिया हुआ है। विगिंस तीन मैच में 18 रन, डीन क्लीवर की 20 की एवरेज, लगभग 21 की एवरेज है। जोश क्लर्कसन भी अच्छा है, 33 की एवरेज, एक विकेट। डॉग ब्रेसवेल चार मैचेस में 79 रन प्लस दो विकेट इसने लिया हुआ है। के नोइमा बार्नेट ने भी चार मैचेस चार इनिंग्स 20 रन चार विकेट टोटल अभी तक निकाला है। एजाज पटेल का ये सीजन थोड़ा खराब चल रहा है, लास्ट सीजन अच्छे फॉर्म में था, लास्ट सीजन में अच्छा परफॉर्मेंस था, कभी भी आपको अच्छा परफॉर्म करते हुए दिख सकता है। एजाज पटेल चार मैचेस में एक विकेट, जोई फील्ड चार मैचेस में छः विकेट, ब्लेयर टिकनर चार मैचेस में तीन, लेनॉक्स ने एक मैच में दो विकेट अभी तक निकाला हुआ है। अब इनका हेड टू हेड में क्या होता है, हेड टू हेड में जॉर्ज वॉकर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, तीस की एवरेज है, आठ विकेट निकाला हुआ है। डॉग ब्रेसवेल 68 रन तीन विकेट, जोश क्लर्कसन 22 की एवरेज, जीरो विकेट एक ही इनिंग्स में क्लर्कसन ने बॉलिंग की थी। उसके बाद डीन क्लीवर है 11 मैचेस 10 इनिंग्स 147 रन 16.33 की एवरेज। लेपर्ड का भी अच्छा खासा डिसेंट रिकॉर्ड है 26.67 का। उसके बाद के नोएमा बार्नेट डिसेंट परफॉर्मेंस है नोएमा बार्नेट का। एजाज पटेल आठ मैचेस में नौ विकेट, टिकनर आठ मैचेस में सात और विलियम ने 26 के एवरेज से 214 रन नौ इनिंग्स में किए हुए हैं। वेन्यू पे क्या होता है, वेन्यू पे भी जो है देखो वॉर्कर 129 रन 43 के एवरेज। डॉग ब्रेसवेल ने एक ही मैच खेला था जिसमें छः रन इसने किया था। उसके बाद जोश क्लर्कसन ने एक मैच में 14 रन, डीन क्लीवर एक मैच में 42 रन, क्रिस्टन लेपर्ड एक मैच में नौ, नोएमा बार्नेट नौ मैचेस पाँच इनिंग्स इसने बैटिंग बॉलिंग और की थी, दोनों पाँच ही इनिंग्स में किए थे, अस्सी रन किया था दस की एवरेज से और पाँच रन इसने स्कोर किया हुआ था वेन्यू के ऊपर, सॉरी पाँच विकेट इसने लिया हुआ था वेन्यू के ऊपर। उसके बाद एजाज पटेल है जो कि तीन मैचेस में एक विकेट, will Young दो मैचेस एक इनिंग्स में बैटिंग की थी, थर्टी नाइन not out की पारी ये खेल के गया था इस वेन्यू के ऊपर। उसके बाद यहाँ पे इनके 2019 ड्रीम इलेवन सुपर स्मैश के स्टैट्स भी चाहिए तो यहाँ पे दिया हुआ है। देखो एजाज पटेल 10 मैचेस में 15 विकेट लिया था और टिकनर ने 9 मैचेस में 11 विकेट लिए थे। टिकनर का अच्छा चल रहा है सीजन, एजाज पटेल का थोड़ा ये वाला जो सीज़न है 2019 बीस का वो थोड़ा ख़राब चल रहा है अभी तक के लिए। अभी कभी भी ये अच्छा विकेट्स लेते हुए दिख सकता है, बहुत बढ़िया बॉलर है, बहुत बढ़िया स्पिनर है, अपने दिन पे आपको ये गुच्छों में विकेट निकालते हुए दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ओवरऑल टी ट्वेंटी स्टैट्स दिया हुआ, ये भी चाहो तो देख सकते हो। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन की कि सबका कैप्टन वाइस कैप्टन कौन है। एज पर सिलेक्शन परसेंटेज देखोगे तो ये प्लेयर्स हैं। अब इनमें से हमारे लिए कौन बेस्ट हो सकता है? George Walker as a captain best है, vice captain Rutherford, Clarkson, Rippon, Will Young और नील ब्रूम, ये ऑप्शंस आपके लिए वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पे है। अगर ग्रैंड लीग में बॉलर्स ट्राई करना चाहते हो तो इन तीनों को ट्राई कर सकते हो, मतलब किस किस को, एनारो किचन, मैट बेकॉन और ब्लेयर टिकनर, इन तीनों को आप ट्राई कर सकते हो एज ए बॉलर्स। अब यहाँ पे देखोगे बै, मतलब बैट्समैन और ऑलराउंडर्स वगैरह में स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग में इन प्लेयर्स को आप ट्राई कर सकते हो as a captain vice captain. तो अभी के लिए जो हमारी टीम है उसकी अगर बात करें तो फिलहाल के लिए देखो मैंने थोड़ा यहाँ पे रिस्क लिया हुआ है, आपको यहाँ से दिखेगा रेनविक और आपको यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में दिखेगा एजाज पटेल, जो कि बहुत कम लोग लेकर चलेंगे। आपके पास सेफ भी जाने का ऑप्शन है, सेफ अगर आपको जाना है तो देखो क्या कर सकते हो, यहाँ से रेनविक को हटाना पड़ेगा और यहाँ से एजाज पटेल को हटा के सीधा सीधा जॉयफील्ड को ले लो। आपके पास नौ क्रेडिट आ जाएगा, नौ क्रेडिट में आपको डीन क्लीवर मिल जाएगा। ये जो टीम है ये सेफ टीम है। अब इसमें वाइस कैप्टन आप पे डिपेंड करता है कि आप किसको लेकर चलोगे। वाइस कैप्टन के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, नील ब्रूम है, Will Young है, क्लर्कसन है, ब्रेसवेल है, रिपॉन है, टिकनेर है, बेकॉन है। अब इसमें से जिसको चाहे आप वाइस कैप्टन कर सकते हो। ज़्यादातर लोग यहाँ पे क्लर्कसन के साथ जा रहे हैं, मैं यहाँ पे रुदरफोर्ड के साथ या फिर नील ब्रूम के साथ जा सकता हूँ। वो जिसके साथ भी मैं जाऊँगा वो आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करके बता दूंगा। अब यहाँ पे और ऑप्शंस क्या है इसमें देखो, एक तो अगर आपको चाहिए तो यहाँ से क्लर्कसन या फिर रिपॉन की जगह पे किचन और नोइमा बार्नेट ट्राई कर सकते हो। नोइमा बार्नेट भी नहीं चाहिए तो रिपॉन है, क्लर्कसन है, डॉग ब्रेसवेल की जगह पे यहाँ पे रोटेट करोगे ना ऑलराउंडर्स में तो आपके लिए ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग वगैरह में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। ये तो डिफ़ॉल्ट पिक है, इसको हमने ले लिया। अब इनमें से हमें रोटेट करना पड़ेगा क्लर्कसन, रिपॉन, ब्रेसवेल, किचन और नोइमा बार्नेट के बीच में। किचन को बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, मैं चाहता हूँ आप इसको ग्रैंड लीग में एज ए वाइस कैप्टन या फिर कैप्टन करके चले। अगर स्पिन में ये सपोर्ट कर गया पिच तो आपको ये प्लेयर अच्छा करते हुए दिख जाएगा। बैटिंग भी ऊपर करता है, किसके ऊपर, रिपॉन के ऊपर। रिपॉन से पहले ये आपको बैटिंग पे आते हुए दिख जाएगा, इसके बाद आपको रिपॉन बैटिंग करते हुए, मतलब रिपॉन थोड़ा नीचे बैटिंग कर रहा है इस सीजन में, थोड़ा ऊपर करता था पहले लेकिन अभी बहुत नीचे बैटिंग करते हुए दिख रहा है। आप जो भी अपडेट रहेगा वो आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। सारा कुछ डिटेल्स मैंने दिया हुआ है, तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वाले वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।